नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर कान में foreign body चला जाए तो हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों, foreign body किसी के भी कान में जा सकता है, या फिर वो छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, बुज़ुर्ग हो या फिर मेंटली चैलेंज्ड पर्सन हो। अब foreign body क्या है? foreign body कोई भी ऐसी चीज़ हो जो आपके कान में चली जाती है, जैसे कि बीड्स या फिर मोती हो सकता है, पेबल्स हो सकता है, छोटे छोटे गोल पत्थर हो सकते हैं। यूजुअली बच्चे आपस में खेलते हैं और एक दूसरे के ऊपर मिट्टी या पत्थर फेंकते हैं, तो कई बार वो भी जा सकता है। Then चौक हो सकता है, स्लेट पे लिखने वाली पेंसिल हो सकता है, पेंसिल का पॉइंटेड टिप हो सकता है, देन टिश्यू पेपर हो सकता है, कॉटन स्वैब हो सकता है। यूजुअली ईयरबड हम जब यूज़ करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसका जो कॉटन पार्ट है वो अंदर छूट जाता है। देन ईटेबल्स हो सकता है, जैसे कि चना, दाल, शेंगदाना, मटर। देन बहुत बार फ्रूट्स के बीज हो सकते हैं जो बच्चे खेल खेल में अपने कान में डाल सकते हैं। तो ये सारे ही foreign bodies होते हैं जो कि अगर कान में जाते हैं तो नुकसानदायक हो सकता है। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इंसेक्ट और फ्लाइज। इंसेक्ट और फ्लाइज के लिए मैं स्पेसिफिकली लास्ट में बात करने वाली हूँ, तो ये पार्ट आप ज़रूर देखिए क्योंकि ये बहुत ही कॉमन केस है जो पेशेंट आते हैं with the insect into their ears. So do watch very carefully. दोस्तों, अगर किसी के कान में foreign body चली जाती है तो आपको कुछ बातों का ध्यान देना है जिसके वजह से सिचुएशन और वर्स्ट ना हो जाए। सबसे पहले तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि foreign body के निकालने की कोशिश में कोई उसमें मैच स्टिक ना डाले, कोई स्वैब ना डाले, कोई ईयरबड ना डाले, क्योंकि हो सकता है कि आप उसे निकालने की कोशिश कर रहे हो और वो गलती से और आगे पुश हो जाए। हो सकता है वो आपके कान के पर्दे पर्दों को परफोरेट कर दे, ईयर ड्रम को नुकसान पहुंचा दे। सो बेटर अवॉइड, अगर वो चीज़ आपको नहीं दिखाई दे रही है तो just leave as it is और जितना जल्द से जल्द हो सके अपने ई एन टी डॉक्टर से कंसल्ट कराएं। बट इन केस अगर वो foreign body आपके आउटर ईयर में है या फिर आपको काफ़ी बाहर दिख रहा है, बहुत विजिबल है, तो आप एक अटैम्प्ट उसे निका, निकालने का ट्राई कर सकते हैं, that too with the help of tweezer. मैं यहाँ पे उसका फ़ोटो लगा दूंगी कि ट्वीज़र क्या होता है, कैसा दिखता है। अगर आपके घर में अवेलेबल है तो आप उसके हेल्प से उसे निकालने की कोशिश कर सकते हैं। Again if foreign body visible है तो आप ग्रेविटी का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके राइट साइड में foreign body है तो आप uh, इस तरह से डाउनवर्ड टिल्ट कर सकते हैं। हो सकता है कि ग्रेविटी के फोर्स के वजह से वो जो ऑब्जेक्ट है वो डिसलॉज हो जाए। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि अगर कान में कोई कीड़ा चला जाए तो हमें क्या करना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसे आप बिल्कुल ध्यान से देखिए और सुनिए क्योंकि ये बहुत ही कॉमन केस है जो अक्सर पेशेंट आते हैं कीड़ा कान में लेके।
तो सबसे पहले आपको आपके कान में गुनगुना तेल डालना है। आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं, या फिर मिनरल ऑयल ले, या फिर ऑलिव ऑयल, या फिर बेबी ऑयल अगर आपके घर में अवेलेबल है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप थोड़ा सा तेल को गुनगुना कर लीजिए और आपके कान में डाल देना है। अगर आपके राइट ईयर में गया है तो आपको कान इस तरह टिल्ट करना है ताकि कीड़ा ऊपर की तरफ फ्लोट कर सके तेल में। दोस्तों, तेल डालने से क्या होगा कि सबसे पहले तो ऑक्सीजन सप्लाई कट हो जाएगा और वो कीड़े को ऑक्सीजन नहीं मिलने की वजह से वो अल्टीमेटली मर जाएगा। मरा हुआ कीड़ा होने के वजह से हमें ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचेगा हमारे कान में, हमें टाइम भी मिल जाएगा ई एन टी स्पेशलिस्ट के पास पहुंचने के लिए। अगर समझिए रात में सोते समय अगर आपके कान में कीड़ा गया है तो हम सुबह तक वेट कर सकते हैं, पर अगर अगर कीड़ा ज़िंदा होता तो वो हो सकता है आपके कान के पर्दे की तरफ और बढ़ने की कोशिश करता, उसे परफोरेट कर सकता, उसे नुकसान पहुंचा सकता, आपके कान में भी वो काट देता, काट काट के जगह जगह सूजन हो जाती। तो इवन ई एन टी स्पेशलिस्ट के लिए काफ़ी मुश्किल होता उस कीड़े को निकालने के लिए, और ऐसे तेल डालने की वजह से वो मर जाता है जहाँ पे वो ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाता है। दोस्तों, यहाँ पे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको तेल तभी डालना है जब आपके कान में कीड़ा गया हो, ना कि कोई और चीज़ हो। Again one more important thing कि अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा पेन है या ब्लीडिंग हो रहा है या किसी प्रकार का डिस्चार्ज हो रहा है तो बिल्कुल कुछ भी आपको घर पे ट्राई नहीं करना है। आप कोशिश करें कि जल्द से जल्द आप ई एन टी स्पेशलिस्ट के पास पहुँचें and let him do the further thing. Specially अगर छोटे बच्चे के साथ केस है तो आप घर पे कुछ भी ट्राई करने की कोशिश ना करें, क्योंकि एज I said before कि आ, आ, मुश्किलें आसान करने के चक्कर में कई बार ऐसा होता है कि हम मुसीबत बढ़ा के बैठ जाते हैं। So it is always better to avoid any home remedy at home in a child case. Better visit E N T specialist as soon as possible. E N T specialist are a skillful doctors और उनके पास काफ़ी तरह के इंस्ट्रूमेंट्स, इक्विपमेंट्स होते हैं जिसके हेल्प के वजह से वो इस चीज़ को, foreign body को स्किलफुली बाहर निकाल पाते हैं। So always let them give a try. So दोस्तों, ये सारी बातें थी foreign body अगर कान में चला जाए तो हमें क्या करना चाहिए। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और कुछ यूज़फुल रहा होगा। And if you wish you can like, if you wish you can share, and if you wish you can subscribe. See you in the next video. Till then, bye, take care of yourself.